नमस्कार मित्रों मारी यूटुब चलानों फरी एक वार आपनों रधे पूरेक स्वागत छे गणिवार आपने जुए तो घणा लोकोने चरभीनी गांट थाएशे तो चरभीनी गांट सरीना बारना भाघमा थाइशे अने शरीनी अंदर्पन थाइशे तो गणिवार जो ये तो घणा लोकों ने मोडा उपर के कपाड उपर के हाथ उपर के गमेते जिग्याई सामने गौठ होई ए टाइब नी चर्बीनी गौठ जोवा मड़े छे ये गौठ एकज जग्या रहे छे दबावा थी पोची होई छे ये गौठ आपने नर्ती नती य आई वेत्मा चे चर्बीनी गौठ जल्दी थी बने से जे लोकों ने डाइबिटेश नो प्रब्लेम होई हाई बीपी नो प्रब्लेम होई कोलोश्टोंनो प्रब्लेम होई पेटमा कबज्या थती होई गेस थतो होई झे लोकों नी पाचन सकती मन्द होई जे लोकों नी इमनिती सिस्टम रोगप्रतिकाराख सकती ओच ही होई येवालोक garlic अंदर चर्बीनी गौठ जोभा मड़े से तो चर्बीनी गौठ थाए तो नमबर एक एवा लोकों ये सवती पीछाला तो खोड़ाक मां परिवर्तन करूँ जी तो सवती पीछाला तो सफेद खांड जेनी अंदर केमिकल नो उप्योग करवा मां आवेशे खांड ने सफेद बनावा मांटे एक खांड नो बिल्कुल उप्योग बंद करी देआ हो जु अने एनी जग्याए तमारे सिंधा मिठू के काला नमक गरे जाते लावी अने पत्थर मा थी दड़ी अने बनावे लूज वापरू जुए अने सफेद खांटनी जग्याए ओरिदनर देशी गोड जे बजानी अंदर मढे से एनोज उप्योक करवो अथवा देशी साकर साकर बजार मां मढे से एनोज उप्योक करवो खारनी जग्याए नमबा थ्री मैदो अने मैदा मां थी बनावेली कोईपण आइटम केरे खावी नहीं कारण के मैदो ये चिकणों मां थी आपला सरीर मां वधूपरती खावाने कारणे आपला सरीर मां कबजी अथवानी अन डबल रिफाइन करवा मांडे एनी अंदर केमिकल नोउप्योक करवा मां मेशे एटले रिफाइन अने डबल रिफाइन थायलू तेल क्यारे खावू नहीं अने डालडा घी पन क्यारे खावू नहीं तो आपला सरीर मां चर्बीनी गोट क्यारे नहीं थाए ये लोकोंना सर रोज ओच्छा मोची 30 मिनिट तमारे प्राणायम करवाना, 15 मिनिट अनुलोम विलोम प्राणायम करवाना, 15 मिनिट कपाल भार्दी प्राणायम करवाना, और 5 मिनिट तमारे भद्री का प्राणायम करवाना, कपाल भार्दी करवाना, आपने ये इम्मिनिटी सिस्टम से ये दिमें दिमें दूर थाएचे एटले नियमित ओच्छा माँची 30 मीनिर तमारे प्राणायम करवा जुए तो शरीर माँ कोईपन प्रकानी गोठ हसे चर्बी नी के साधी गोठ हसे तो ये खुब जणपती दूर थाएचे औने खोराक माँ परिवर्तन करवानू अने त्रीजो चाउद कल्लाक के सोड कल्लाक नों उपपास करशो तो आपना सरीर माँ जे कई गंदकी कत्रो जमाथ हएचे ए आपनु शरीर जाते ज एक कत्रो एक गंदकी ने दिमें दूर करेशे नंबर चार आपने जे के खुडाक कहिएचे ए सवथी बेला आपना जठनी अंदर जाएचे एनी अंदर डोट बेकर लाक शुदी वलवायेचे औने पछी ए बद्धोज खुडाक आपना नाना अत्रडामों जाएचे परांतु जारे आपने योग खुडाक लिएचे जे आपना शरीन अंदर योग गेरी ते पाचान थतो नथी जेना कारणे ए खुडाक आपना नाना अत्रडामों अने मूटा अत्रडामों चोटी रेशे अने एना कारणे दिमे दिमे एस खुडाक लोबा गाड़े शडवा लागे छे अने अनी अंदर थी 20 एटले के जहरी वायू उत्पन थाएचे ये जहरी वायू ना कारणे आपना सरीर्मों क्याक ना क्याक चर्बीनी गांठ बनवानी शरूवत थाएचे एटले गांठ बनवा माँटे में जवापदार हो है तो एचे कबज्यात और आपना सरीर्मी अंदर वायू नो बैलैंस बगड़ू ये वायू जैरे आपना सरीर्मों बगड़े शे त्यारे आपना सरीर्मों गांठ बनवानी शरूवत थाएचे तो एना माटे आपने हर्डे नूँ सेवन करू, हर्डे एक एवी आउसदी से, एवी वनस्पती से, के जेनू नियमित सेवन करवा थी, आपनी पाचन सकती से, एक पावर्फूल थाए से, और एना कारने आपनी रोग प्रतिकार रख सकती पन पावर्फूल थाए से, जेना का पावर्फुल करवा माटे आपणे नियम इध हड़ेनु सेवन करवो हड़ेनु सेवन क्यारे करवानू जम्वाना 10 मिनिट प्यला गरम करी अने ठंडू करेलो उमफाड़ू पाणी लेवानू एनी अंदर अर्धी चमची हड़ेनो पावडर नाकी अने जम्वानी 10 मिनिट प यह खुरावन खुब सारी रिते डाईजेशन यह लेके पाचन थाये अथ्वा बिजो उपाई छे कि तमें पाणी नी साथे ना लेवा तो डेशी गाई नू सुद्ध गी गरे बनावेनू होई तो अर्धी चमची गी लेवानू अने अर्धी चमची हड़ेनो पावडर ब आपना जे वड़वा ओशे ए दर मैने अथ्वा बे मैने नाना बाणकोंने अर्धी चमची अथ्वा चोथा बागनी चमची दिवेल एटले के एरंड यू चानी अंदर के उंफाला दुद्नी अंदर के पाणी नी अंदर नाखी आने पई देया था आपने पन दर मैने के ब्यमाईने अर्दीचम ची दिवेल बिवाने अपने राखुछू तो आपने सरींड लेंदर 0-2 अंने अम्मेशा चोखूरे से काच जहुरे शें काजक जेवुह रैसे अकाँ कि ये कई गंत की जमाद आए से आपने सरींड मा नाना अनने मोटा 0-2 काच जमाद आए आपने सरीर्माँ क्यारे गंद की जमा नहीं थाए तो अपने सरीर्म कियारे कढ़े नहीं थाएं तो आपने दियास तन्दूरयस निरोगी रही सकी यो आईविद माद चरक रुशिय कही खई तीजो प्रयोक से एनिमा एटले के एनिमा नो तमे प्रयोक करी सकोचो एनिमा एटले प्लास्टिक नी बोटन मा पाणी लए अने गुदावना मार्ति आपणा पेटनी यंदर अतरडा मो जवा देवानू अने पसे आम 12 मिनिट उबा थे आध फेवर वानू एटले अतरडा न आनो उप्योक करता प्याला तमने कोईपन प्रकानी बीमारी होए कोईपन प्रकानी डॉक्टर नी के वहिदनी दवा चालती होए तो तमारे डॉक्टर के वहिदनी शला लिधा पसीज आप रयोक करवा माटे विनन दी परम पित्या प्रमात्मा आप सर्वे ने तंदूरस् मारी प्रार्थना. Thanks for watching my video. Thank you.